कमश्राइब, मैं कप्पल गुल, लाइब्रेरिं गुरी एक सेकेंड, राज की सारह में मंदल पुस्काले अजमीर में खारे रखूँ, जैसा कि आपको पता है, मैंने पिछली बार राजसान लोग से वायोग की पुस्काले दिर्ष दितिश रणी वर्ति परिशा 2019 में, लाओधे अध्याले समीटी टी, PGT लाइब्रेंड की परिक्षा आई रही है, तो मुझसे आप में से ही कही इफ्यर्टें में संपर करने का प्रेयास के है, कि सर, हमें भी इन परिक्षाँ में सफल होना है, तो आपकी क्या स्ट्रिक्स यही, आपने क्या बुक्स पढ़ी, आपके क्या स्ट्रिक्स थे, तो वो सब अगर आप हमें थोड़ा गाइड कर दें, तो बहुत अच्छा होगा, तो उससाब से मैंने सोचा कि, इंडिजिएली मैं एक एक को नहीं बता पहूंगा, तो यूट्यूब बहुत अच्छा माध्या मैं आज के यूब में, जाज़ उससे पहले तो नहीं कहना चामा कपी जी, बच्चों का सबसे ज़्यादा को प्रशन रहा है, यह रहा है कि कैसे प्यारी करें, देखे मेरा ऐसा मानना है कि तैयारी का, कोई एक फिक्स रूल नहीं है, कि अगर हम उसको फॉलो करें तो, या किसी टॉपर में वो फॉलो करा, अगर हम उसको पूरा फॉलो करें तो जैसे उसने अची ही करी, हम भी अची ही करने मेरा ऐसा मिमाना, क्योंकि हरे एक व्यक्ति का पढ़ने का तरीका अलग होता है, बहुत चंता हरे एक व्यक्ति का अलग होती है, तो उस हिसाब से मुझे ऐसा लगता है कि, मैं एक पूरा कि यहां हम पूंगा आपको उसे फॉलू करने से पर हां जो मेरी तैयारी में जैसा लाब्दाय कर हां, मैं वह आपको बताना है कि पूरी स्टैटेजी की बात करेंगे तो यहां हम कपिश जी से बात करेंगे जो हाली में आर्टिस सी अंदर सेगंड ग्रेड में वे थे रहें वहाजन उने वहाजन थी तो यह हमें बताएंगे इस प्रकार से स्टाइजी और किस प्रकार से आपको बुक लिस्ट का लेक्शन करना है जादा भूक्स मा पढ़नी काफी कम टाम मेरे अधिल से दो मेंने हैं अपर समेंट तो आप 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 गयार से तो आप आपको पता है काफी बारा वेकंश के लिए काफी बड़ा है उसमें कॉम्पूटिक्शन देखने को मिला था तो उसी को तर्ज बनाके दो जरा ठारा भी इनुपा किलियर है जो रास्तन करंचाय चेंगोर के दोड़ा निकाला गया था काफी सालों के पात में लाइबरे वेकं पता है जो पता है पिछला शलेबस और आज का सलेबस काफी डिफरेंट भी आपे देखनों मिला है और काफी स्टुट्स पर यह भी कहना है कि सरम क्या पड़े कहा से पड़े कर इतना उन्होंने वास्ट सलेबस दिया है तो अभियक्ति को यह चीज समझ में नहीं रहा है हल उनने एक पड़ी णफरोटिज उन्फोर्टनीटी वो लग गये तो वह एक प्रोपर स्ट्रेटिजी होए और प्रोपर पना करियर शीका भी है तो यह अच्छ cuánt the तो यह को अच्छ से बताता है है ने करेंगे गिजस्तो मान काफी आपके लिए हैल्फुल होगें तो आप चैनल को जुदुर सब्सक्राइब और लाइक बढ़िंग करना बहुतुल ना बूलें तो चलिए कपिल जी से वाक्ति से कुन बात करते हैं उनकी जो जर्नी जो रही है और यह सफलता जो इनोंने को खाशिन की है तो उसके बारे कि हम किस लेवल पे और हमें पढ़ना चीए यह फिर क्या चीज हमने नहीं पड़ी और किस प्रकाद से हमने इसको और अच्छी से दो मेने में अपकिया जाए तो वो चीज आप यहां पे शेयर करें तो तो सबस्क्राइब आपने जर्नी बताएगे क्या रहा आपके जर्नी को जाइन किया था और आज 11 जुलाई अनुकी करिक तेरा महिने पूरे हुए हैं तो यह 13 महिने का सफर काफी अच्छा हा बहुत अच्छा सीखने को मिला और आपको पता है राज की सिवा में आने के बाद देखती कि जो सोचने और विचारने की जो शंता है उसमें भी काफ सफर काफी अच्छा रहा और जहां तक इससे पहले का सफर जब मैं तयादी कर रहा था तो काफी चुनाती पूंड था क्योंकि पहले भी दिये थे लेकिन चंद लंगों से रह गया सफलता मिली धीरे धीरे फिर उसको सीकारना और आगे फिर इंप्रूफ करना तो मतलब मैं मैं कह सकता हूं कि अगर आप सफलता से निराश नहीं होते और अगर आपको सफस्स मिलेगी मेरा ऐसा मालना है लाइब्रेरी साइंस की जहां तक बात है तो मैंने 12 के बाद डिप्लोमा किया मतलों मैं ग्रजूशन कर रहा था बीए अजमेर से ही अजमेर में मैं पढ़ा हू इसके बाद मैंने 12 के रेगूलर 12 करी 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 इसके बाद मैंने 12 करी इसके बाद मैंने 12 2016 में उसी दौरन सबसे पहले राजस्ता में परंचारी चेंगोड में पांसो बासक प्रदों के लिए प्रतिशनी परिक्षा हाईजित किया 2016 में 2017 में 2016 में उसका नावनमरी में विपर हुआ था और यह? वह भी मैंने दिया कि मेरा डिप्लोमा हो गए हम गए, लेकिन नहींनों परंटीज़ करते हैं, तो अलग चीज है और त्रतिशनी परिक्षा की तयारी अलग चीज है लेकिन उसके में मुझेश में एक्स्पिजीश है नहीं था तो मेरा उसका नहीं हुआ, उसके बाद मैं डिप्लोमा ये डिग्री करना था, मैं बैचलर्स की वर्दमा से, इसी दौरान में केंड़े विध्यालाई की डीडी लाज़री में के उटें से अगी, तब मैंने उसका भी कॉंफिल किया, फंटेनी अपनी तैयारी करी, मेरा पहल फिर देलेक का इंटर्व्य हुआ, उसके कुछ टाइम बाद ही, फडिग्रेक की जो एकेंसी थी दुबारा आगी, दोजार रखा रहा वाई इस आप सुआसे, तब मैंने सोच लिया का कि आपके बार तो कुछ भी हो, करना भी है, फिर मैंने तैयारी उसके स्टार्ट करी, इसी दौरान फिर महोदे देलेकी आगी लेकिन सी, तो मैंने सोचा कि चलो, दोनों की ही करते हैं और जैसे इसी साल आई है, नहोदे गया है, जैसे अब इकी वार महोदे और थड़गरेक साथ हैमें तुस समय दी ही ही था, फिर उस वक्त मैंने गया और थड़गरेक का पेपर आउट हुआ, तो आप सोच सकते हैं कि क्या बीटी है, जो काफी सन्हे से संगर्ष में लगा हुआ था, तो फिर भी मैंने का चलो, इश्वर को और कुछ अच्छा मेंजूर हुआ, तो उसके बाद मैंने फिर बीच में के नगोदे का पेपर हो गया, तो मैंने को परान, आरपीसी की 2nd grade जो हमारे डपार्टमेंट आये, घाश्वर विसका बेपार्टी बारा पदूं के लिए अभी, तो उस रख पर ऐसा लगा की, पोस बहुत हम है, इसमें तो पहाँ होगा, लेकिन यह था ना कि अपन 3rd grade की कबने नगोदे भी कबने हैं, तो बहा फॉ बहुत हो जाएगा, 2nd grade का अबस्त में हुआ और 3rd grade हुआ सेप्टेंबर 2019 में, तो 2nd grade का paper मैंने दिया तो बहुत एजी का मुझे लगा, शायर एंट्र में तो पॉल होने चाहिए, सेप्टेंबर में 3rd grade हुआ, तो 3rd grade का भी है, मतलब यह था कि paper तो पिछली बार से काफी lengthy मतलब ज्यादा तफ नहीं था, लेकिन यह था कि जनान अच्छी तयारी की है, काफी टाइम से रहो जाएगा, उनका हो जाया तो मैंने फिर 3rd grade का भी दिया, अब मेर का, मैंने 3 पेपर दे लिए तो आप दे लिए, 2nd grade भी दिया, नहो दे भी दिया, उसी साल चाहिए, और 3 3rd grade भी दिया, 3rd grade भी दिया, अब सबसे पहले जिए result आया, वो आया 3rd grade का, तीन कुना का result आया था, तुम कि लग रहा था, मेरा आओ गया, और cut-off से मैं मानता था, मैं काफी उपर हूँ, तो मेरा final merit भी बसने भी दिया, इसी दिया गारा, नमबर में फिर 2nd grade का भी return का result आ बना लिया, कि अबल इंट्री दो हटा दिया और खाली जो return का base था, computer based उसी भी merit बना लिया, लेकिन उससे पहले ही, मेरा 2nd grade का interview हो गया था, तो मुझे लग रहा था, इसमें मैं कुलियर बना हुआ, और फिर, यही हुआ, कि मेरा 3rd grade भी किलिए हुआ, 2nd grade भी किलिए हुआ यहां से देख सकते हैं किस प्रकार से इनोंने अपनी जो सफलता है, उसके मंतर आपको पढ़ाए, तो चलिए बात करते हैं, इनकी strategy को आपने देख लिए किस प्रकार से निकले, कैसे इनोंने preparation किये, और किस प्रकार से इनोंने जो तजरुआ है, लाइफ का, जो success पाने के करता है, तो वो इनोंने आपके सामने शेयर लिया, अब हम चलते हैं, इनकी पुस strategy के बारे में, जिस exams के लिए इनोंने अथ्यार यूज़ किये, मेरा कहने का मतलब बुक्स यहां पर यूज़ की तो इवर आप बुक लिस्ट प्रता देजे, एक शॉर्ट में की कौन-कौन इसके अलावा जो जितने भी RPC के और रास्तान चैन बोर्ड की जो पेटर हुए हैं, उसमें जो रास्तान जी की का पार्ट है, तो मैंने पूरा सॉल्व किया, उनकी वेब्साइट से मैंने पुसे में पर डाउनलोड करके, पिछले जितने भी वेब्साइट हुए हैं, सार पार नमर गैन कर लेते हैं, वहां से कम तर लेते हैं, उसके लिए कुछ और भी ऐसा है, बताने चाओ लेगा है, उसके अब ने पर लिए पास में जो नॉन टेखनी का पोर्सन हो गया, उसके अंदर हमारे पास में करंट जीके का पोर्सन आता है, जो मेरे खाल से 10 से 15 कुछ पास में कर लेते हैं, उसके लिए तो देखिए ना, एक दृष्टी राजसन करंट अफेर्स कुछा आती है हर महीने, लेकिन वह तो मन्त लिए तो बच्चे तो एक के, राफी, कहां से उसको पहले की लेनी हैं तो, मेरे साब से इंजाता करंट अफेर्स का है, अगर अगर मुमल का आता है, तो मुमल वार्षिगान, मेरे कहने करना आप ले सकते हो, एक साल का करंट जी के, आई हो वाह से के लिए रहागा, ज्यादा बड़ी बुक्स नहीं, I hope 200 पेस की है, लेकाल साब निफ्टाल होगे, तो उसके वाद में यहाँ पे आते हैं पैड़जी जोडा गया है, तो उसके लिए भी आपे 10-15 कुशन आप रखेगा अरसंदी बौर, हाला कि इस सब पहले जो एक्जामनेशन देखेगे हैं, तो उस दिन पहले एक कमपोर्टन स्क्टर का होगा है, तो वहाँ पे इससे कुशन नहीं पूछेगे, वहाँ से नहीं पूछेग जोड़ा गया है, तो इसके अलावा हम जो जो रिएक के पेपर है, या केंदरी विद्याले की पीर्टी और नौले विद्याले की पेपर होते हैं, उसमें अगर हम साइकोलोजी का पारट पुरा करने है, तो मेरे हैसाब साथ वो अश्विशन रही है, तो वो तो सर रफी ब आपर पुर्परसिस को रिएकल है, जो अभी रिसेंट में पेपर हुआ है, इसे रिक का हुआ है इसने साल, वो अगर हम करने तो हम हम एप खोड़ा सा आइडिया हो जाए अगर की साइकोलोजी किस तरह के पुछी बहरा है, तो मुझे लगता है कि शायद वो सफिशन अगर मुझे दिख रहें कि वर्ड और इंडिया का जीके भी या रहें अपर की रहें तो उसका क्या आपर रोल रहा है, क्या रहेंगे दस पूंदर शायद दो साल, इसने लिए परिएकग लिए मुझे लगता है कि बिल्कुल कौ्षिं उसका रहें तो उसके लिए वो तो वह बड़ा अपन्याम में है तो के से प्रिपेर रहे हैं देजिए इंडिया जी केंगे लिए तो मैं यह कुंगा कि जो NCRT सार संदेर गुप आपकी है अगर अगर पुब्लिकेशन की प्रगाटगी का उसमोस लिए तो अगर आप गो लें जिसमें NCIT का सार दे रखा है तो वो सफिशन रहे हैं तो वो ठीक रहे हैं तो उसे बोस्ट अफली दस कुशिंस में अपोसिमेंटर पांच-8 कुशन दिलो कर लें तो वहां पे रहे हैं इ आप पर जो बुक्स है क्या रहे हैं देगे लाइट-बेस हैंस में जो सबसे पहले मैंने बुक पड़ दी वो ही अमित किशोर की उसका लिए विद्धियान के अलफाराना अपने किन बसकुनिश्ट दुश्टिकों उसमें पहले आगे ठीरी के कलपाट दे रहे हैं और उसक किसे रिलेटिफ काफी किश्ट दे रहे हैं लेकर अपकी बार जो सिलेब्रस है उसमें में काफी चीज़ें मिस कर दी हैं मतलब जैसे फांडेशन ओफ नाइट-बेस साइंस, मैनेजमेंट, ब्रेफरेंस, कंप्यूटर ये टॉपिक नहीं दी हैं केवल क्लासिफिकेशन और केटलोगिं बहुत मीजर टॉपिक्स हैं वही उसमें इंक्लूड है तो मैं आई ही तो मैं पुस्काले मिते हैं वस्पिनिश अधार नामत्नों दुर्श्टिकों आई जो किल्बुक हैं उसमें आप केवल पुस्काले अबर्किकान आप सुची करने का पार्टी करिए ज्या केटलोगिं नहीं दे रखाएं तो उसके लिए में आप ब्लासिफिकेशन केटलोगिं की बुक आती है तो वह पूरी करिये वह इसके लिए बहुत ही लाबदायक रहेगी और जो हमारे स्कुड़ेंट्स हैं जो हमारे पंडिलियंट्स हैं इंडियं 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 आपके अच्छा उसमें मैठल दे रखा और उसमें इदनों से ही रेफरेंस दे रखा हैं काफी चीजें से मिलर रही दियुकी तो उसके लिया आपर उसी यूपी आई यूपी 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 जो वेबसे आप दे लाए इसको नाउलोग कर पर पोस्त और उसमें शची करन का पुड़ा दे लिए अच्छा एक अनाई यूस में फिर निए यह रेती यूपी यूपी टेर्ज़ यूपी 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 वाह पर इसमें दील मैं ने यूपी लोग है और भूद है यूपी बदे नहीं देदे लूए गात रोगा गी तो बेसे वा यह जो मैटर आपका नोन टेखनिकल का जो सोर नुमर कराएगा तो आपको टेलीग्राम चैनल सी मिल जाएगा तो दोस्तो यह हमार पास में आज की स्ट्रेटिजी अच्छा और पुछ आप पहना चाहिए कि इसके अलावा कुछ भी इस पढ़नी चाहिए इसके अलावा में क्याना चाहूँआ कि आप एक संतोष कुमार की बुख आती गया है, I.T. रूपी गया है नाम से वहोंने जितने की नहीं लग्रियो साइंस के पिटर हो हैं अब जादा से अधर स्वाव करी का मुझे लगता है कि वह बहुत ही मेजली से दूइ पाफी कुरिशन्स थे जो कही न कहीं से या किसी न किसी तरह से रिपीट देग अभी जो एक मार्केट में त्रोहर करके बुख सब रही है इसमें आपने अपने अपने आपने आपने न कि इसमें आइरर्स कितनी है तो हम क्या है एक बार तो ऑफ्थेंटिक हमें इगनुए या यूपी आइटी ओगी को पढ़ना है तागि हम दुबारा पर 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 प्राथ रहे हैं तो हमें वो आइडियो जाए हो कि हाँ इसमें कुछ गल्पी है अगर हम सीधे ही ऐसे प्राइ इसके अलावा बस मैं तो मेरे का तो मेले में मतलब की मोस्ट अफली एक तो इनको लक्षे की भूप आप ले सकते हो ना करण जीके की लिए एक मुमल ले सकते हैं और पर प्राइब दर से देख सकते हैं और एक के जो इंडिया वड़ता जीके बागा है वो एधर आप टेक् इनियर अपर तहरा अधे वक्रम फिसक्राशत है बि काफी ठीजह कि ओलेयर कि इनको पता भी नहीं हो और मेरे अभी तक जिन ग्ंडेट्स और देखा यह क्यों कि most ofly जो authentic books हैं वो ही आप पढ़ें इसमें क्योंकि एरर काफी यहां पर रहती है और direct exams में पोर्शन कुछते हैं एक इन्होंने बताया कि old question आपको यहां को सोग करने है जैसे इन्होंने बताया शन्तोष सर्क कर्षे जोश्मार तो वो आप books ले सकते हैं वहां से आपको MCQs म बने जाएं तो आशा करता हूँ आपको वीडियो काफी अच्छा लगाँगा दोस्तों इसी प्रकाल से आप चैनल के बने रहें और साथ यह next candidate का भी इंट्रिवूस जल्दियां पर शेर करेंगे तैंक्यू मैंने पार्ट